नमस्कार दोस्तों, आज मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि अपने voter card के साथ अपना मोबाइल नंबर और अपना आधार नंबर कैसे लिंक करें। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, आज के समय में हर डॉक्यूमेंट के साथ हमारा मोबाइल नंबर लिंक किया जा रहा है। दोस्तों, इससे फ़ायदा ये होता है, अगर भविष्य में कभी हमें कोई भी डॉक्यूमेंट डाउनलोड करने की ज़रूरत पड़ती है तो दोस्तों हम अपने मोबाइल नंबर पर ओटीपी भेजकर उस डॉक्यूमेंट को बड़ी आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको यही बताऊंगा कि आप किस तरीके से मात्र दो मिनट के अंदर अपने voter card के साथ अपना आधार नंबर और अपना मोबाइल नंबर लिंक कर लेंगे। इसी के साथ साथ दोस्तों, अगर आपके voter card में आपका नाम गलत है या दोस्तों आपकी डेट ऑफ बर्थ गलत है या दोस्तों आपका एड्रेस गलत है तो आप उसे भी अपने आप से ही ठीक कर लेंगे। तो दोस्तों, इस वीडियो में आपको step by step live demo देकर ये पूरा प्रोसेस समझाऊंगा, इसलिए दोस्तों आप इस वीडियो को अंत तक देखना। और दोस्तों, इस वीडियो से रिलेटेड आपके मन में कोई सवाल या मेरे लिए कोई सुझाव हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना।
दोस्तों, अपने voter card में अपना आधार नंबर और मोबाइल नंबर लिंक करने के दो तरीके हैं। एक तो दोस्तों आप इसकी वेबसाइट से कर सकते हो, दूसरा दोस्तों इसके मोबाइल एप्लीकेशन से भी कर सकते हो। दोस्तों, इसकी जो वेबसाइट का प्रोसेस है वो थोड़ा हार्ड है और लेकिन दोस्तों इसके जो मोबाइल वाला प्रोसेस है बहुत ही ज़्यादा ईजी है। तो इस वीडियो में हम मोबाइल के प्रोसेस से सीखने वाले हैं। तो इसके लिए दोस्तों सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फ़ोन में प्ले स्टोर को ओपन करना है। प्ले स्टोर को ओपन करने के बाद दोस्तों आपको सर्च बार में लिखना है voter helpline, V O T A R voter helpline. दोस्तों आपको ये लिखकर यहाँ पर सर्च करना है और दोस्तों आपको इस वाले एप्लीकेशन को यहाँ से डाउनलोड कर लेना है। तो मैंने यहाँ से इस एप्लीकेशन को डाउनलोड पर लगा दिया है। तो कुछ ही देर में दोस्तों मेरा एप्लीकेशन यहाँ पर डाउनलोड हो जाएगा। तो आपको भी कुछ इस तरीके से अपने एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है। दोस्तों यहाँ पे हमारा एप्लीकेशन डाउनलोड हो चुका है। इसके बाद दोस्तों हमें ओपन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों हम ओपन पे क्लिक करेंगे तो हमारे सामने यहाँ पर नेक्स्ट पेज ओपन होगा। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे इसका डिस्क्लेमर दिखाई दे रहा है। इसके बाद दोस्तों आपको नीचे दिखाई दे रहा है I agree. दोस्तों आपको I agree पे क्लिक करना है। I agree पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ से नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है चूज लैंग्वेज। दोस्तों आप इस एप्लीकेशन को किस भाषा में यूज करने वाले हैं, आप अपने हिसाब से अपनी भाषा सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद दोस्तों आपको नीचे दिखाई दे रहा है गेट स्टार्ट। दोस्तों आपको इस गेट स्टार्ट पे क्लिक कर देना है। इसके बाद दोस्तों आपके सामने नेक्स्ट पेज ओपन होगा, जिसमें दोस्तों आपको सबसे पहले नंबर पर दिखाई दे रहा है वोटर रजिस्ट्रेशन। दोस्तों आपको इसी पे क्लिक कर देना है। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है करेक्शन ऑफ इंटरेस्ट फॉर्म एट। दोस्तों आपको दोबारा से इस पर क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ से गेट स्टार्ट पे क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर डालना है और सेंड ओटीपी पे क्लिक कर देना है। तो मैं अपना मोबाइल नंबर डाल देता हूँ। मोबाइल नंबर डालने के बाद दोस्तों आपको सेंड ओटीपी पे क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों आप यहाँ सेंड ओटीपी पे क्लिक करते हैं तो आपने जो मोबाइल नंबर डाला उस मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी भेजा जाएगा। उस ओटीपी को दोस्तों आपको यहाँ पर डालना है। तो हमारे मोबाइल पर ओटीपी भी आ चुका है, तो मैं यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ। कॉपी करने के बाद दोस्तों मैं यहाँ से इसे यहाँ पर पेस्ट कर देता हूँ।
तो दोस्तों मैंने यहाँ से इसको पेस्ट कर दिया। इसके बाद दोस्तों हमें यहाँ से वेरीफाई पे क्लिक कर देना है। इसके बाद दोस्तों आपके सामने नेक्स्ट पेज ओपन होगा, जिसमें दोस्तों आपके सामने यहाँ पे दो ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं। सबसे पहले नंबर पर दिखाई दे रहा है yes I have voter ID number. अगर दोस्तों आपके पास voter card है तो आप ऊपर वाले पे क्लिक रहने देंगे। अगर दोस्तों आपके पास voter card भी नहीं है ना दोस्तों आपके पास voter card जो नंबर है वो नंबर भी नहीं है, तो आप नीचे वाले पे क्लिक करेंगे। इसके बाद दोस्तों आप यहाँ से नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। जैसे ही नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे दोस्तों आपको यहाँ पे अपनी कुछ बेसिक डिटेल भरनी होगी, जैसा नाम भरना होगा, यहाँ पे अपने पिताजी का नाम और दोस्तों यहाँ पे अपना जो भी जेंडर है आप यहाँ से अपना जेंडर चूज करेंगे। इसके बाद दोस्तों आपकी जो भी एज है आप यहाँ पे एज लिखेंगे। इसके बाद दोस्तों आपको अपना यहाँ पे राज्य लिखना है। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे अपना डिस्ट्रिक्ट लिखना है। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे अपना विधानसभा क्षेत्र यानी जो भी आपकी तहसील हो आप यहाँ पे लिखेंगे और यहाँ से फैच डिटेल पे क्लिक करके आप दोस्तों अपने voter card नंबर का पता कर लेंगे। तो मेरे पास दोस्तों voter card नंबर है तो मैं यहाँ से वापस जाता हूँ। वापस जाने के बाद दोस्तों मैं दोबारा से इसी पे यस वाले पे क्लिक कर दिया है। इसके बाद दोस्तों हमें यहाँ से नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो दोस्तों यहाँ पे जो भी हमारा voter card नंबर है वो हमें यहाँ पे डालना है। अपना voter card नंबर डाल दिया, आपको भी कुछ इस तरीके से अपना voter card नंबर डालना है और दोस्तों आपको यहाँ से फैच डिटेल पे क्लिक कर देना है। दोस्तों मैं आपको एक जानकारी दे दूँ, मेरे गलती से दो voter card बन गए थे और मुझे पता नहीं था। जो voter card मेरे पास था मैंने उसका नंबर यहाँ पे डाला और फैच डिटेल पे क्लिक किया तो दोस्तों नोट फोन रिकॉर्ड बता रहा था। इसके बाद दोस्तों मैंने इसकी वेबसाइट पर जाकर जो हमारे गांव की वोटर लिस्ट है वो डाउनलोड की और उसमें मैंने अपना अपने सभी परिवार वालों के voter card नंबर देखे तो वहाँ पर दूसरा नंबर था, यानी दोस्तों मेरे दो voter id card बन गए थे, तो इसलिए मैंने यहाँ पे अपना दूसरा नंबर डाला है। इसके बाद मैंने यहाँ से फैच डिटेल पे क्लिक किया है। जैसे दोस्तों हम यहाँ पे फैच डिटेल पे क्लिक करते हैं, इसके बाद दोस्तों हमें नीचे प्रोसीड वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। इसके बाद दोस्तों हमारे सामने जो हमारे voter card की डिटेल है वो यहाँ पे शो हो जाएगी। इसके बाद दोस्तों आपको नीचे दिखाई दे रहा है नेक्स्ट, दोस्तों आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे जो भी आपका आधार नंबर है आपको यहाँ पे अपना आधार नंबर डालना है, तो मैं अपना आधार नंबर डाल देता हूँ। आधार नंबर डालने के बाद दोस्तों आप नीचे देखेंगे तो आपका जो भी नाम होगा यहाँ पे इंग्लिश में दिखाई देगा। इसके बाद दोस्तों वही नाम आपको यहाँ पे Hindi में दिखाई देगा। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे सरनेम, आपको यहाँ पे अपने पिताजी का नाम डाल, मैंने यहाँ पे अपने पिताजी का नाम लिख दिया। इसके बाद दोस्तों आपको नीचे वाला बॉक्स दिखाई दे रहा है, जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो जो भी आपके पिताजी का नाम यहाँ पे अंग्रेजी में लिखा हुआ वो ऑटोमेटिक यहाँ पे Hindi में लिख जाएगा। जैसे आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है तो मेरे पिताजी का नाम यहाँ पे Hindi में ऑटोमेटिक लिख गया है। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे नीचे दिखाई दे रहा है मोबाइल नंबर, दोस्तों आपको यहाँ पे अपना वही मोबाइल नंबर डालना है जो मोबाइल नंबर दोस्तों आप यहाँ पर लिंक करने वाले हैं। तो मैं यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर डाल देता हूँ। दोस्तों मैंने यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर डाल दिया। इसके बाद दोस्तों आप नीचे जाएंगे तो आपको यहाँ पे दिखाई देगा Email ID. दोस्तों आपको यहाँ पे जो भी आपके पास Email ID है आप यहाँ पे अपनी Email ID डालेंगे। तो मैंने यहाँ पे अपनी Email ID को डाल दिया है। Email ID डालने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है नेक्स्ट, दोस्तों आपको यहाँ नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। इसके बाद दोस्तों आपके सामने नेक्स्ट पेज ओपन हो जाएगा, जिसमें दोस्तों आपको यहाँ दूसरे नंबर पे करेक्शन ऑफ इंटरेस्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो मैंने यहाँ से दूसरे नंबर पे क्लिक कर दिया है। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ दोबारा से नेक्स्ट पे क्लिक करना है।
जैसे ही आप नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो दोस्तों आपके सामने यहाँ पे कुछ इस तरीके से फॉर्म नंबर एट यहाँ पे ओपन हो गया। जैसे आपको दिखाई दे रहा है फॉर्म नंबर एट, जिसमें दोस्तों आप यहाँ से क्या क्या चेंज करने वाले हैं आप यहाँ से सिलेक्ट करेंगे। जैसे आप यहाँ से अपना नाम, gender, date of birth, address, photo, जो जो नंबर चेंज करना चाहते हैं आप यहाँ से चेंज कर लेंगे। तो मुझे यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ चेंज करनी है और दोस्तों मुझे यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर लिंक करना है, तो मैंने यहाँ से मोबाइल नंबर वाले बॉक्स पे क्लिक कर दिया। तो आपको यहाँ पे जो जो चेंज करना हो आप यहाँ पे बॉक्स पे क्लिक करेंगे और दोस्तों आप यहाँ पे नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। जैसे दोस्तों आप नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने नेक्स्ट पेज ओपन होगा। दोस्तों मैंने यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ को सही करने का ऑप्शन चूज़ किया था। दोस्तों मेरी यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ मांगी जा रही है कि मेरी डेट ऑफ बर्थ क्या थी, तो मैं यहाँ पे अपनी डेट ऑफ बर्थ जो रियल की डेट ऑफ बर्थ है वो यहाँ पर डाल देता हूँ। तो मेरी डेट ऑफ बर्थ है दस जनवरी। तो यहाँ पे मैंने वो डेट ऑफ बर्थ डाली है जो मेरी एक्यूरेट सही वाली डेट ऑफ बर्थ है वो मैंने यहाँ पे डाली है। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है एज। दोस्तों आपको यहाँ पे अपने हिसाब से जो भी आपकी एज बन रही हो आप यहाँ पे एज डालेंगे। और एज डालने के बाद दोस्तों आप नीचे देखेंगे तो आपको यहाँ पे दिखाई देगा select date of birth document. दोस्तों आप यहाँ पे डॉक्यूमेंट में क्या क्या देने वाले हैं तो आप यहाँ पे इस पर सेलेक्ट करके आप देख सकते हैं कि आपके पास क्या क्या है। तो आप यहाँ पे इसमें दोस्तों अपना aadhar card दे सकते हैं, पैन कार्ड दे सकते हैं, ड्राइविंग लाइसेंस दे सकते हैं, हाई स्कूल इंटर की मार्कशीट दे सकते हैं। तो दोस्तों मैं यहाँ पे हाई स्कूल वाली मार्कशीट देने वाला हूँ, तो मैंने यहाँ से मार्कशीट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दिया। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे दिखाई देगा अपलोड। दोस्तों आपको यहाँ पे अपनी मार्कशीट को अपलोड करना होगा। या दोस्तों आपके पास aadhar card है तो आप aadhar card अपलोड कर सकते हैं, पैन कार्ड है तो पैन कार्ड। दोस्तों मैं यहाँ पे मार्कशीट अपलोड करने वाला हूँ, तो मैंने यहाँ से अपलोड वाले ऑप्शन पे क्लिक किया है। अगर दोस्तों आप कैमरे से खींचने वाले हैं तो आप कैमरे पे क्लिक करेंगे। अगर दोस्तों आपके पास पहले से ही फ़ोटो खिंचा हुआ है तो आप गैलरी वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद दोस्तों मैंने यहाँ से इसको अलाउ कर दिया है। अलाउ करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ से अपने गैलरी से अपने फ़ोटो को सिलेक्ट कर लेना है। तो मैंने अपनी गैलरी से अपने फ़ोटो को सिलेक्ट कर लिया है। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है जो मेरी मार्कशीट है यहाँ पे सबमिट हो गई है। इसके बाद दोस्तों हमें यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर डाल देना है। मोबाइल नंबर दोस्तों वही डालना है जो मोबाइल नंबर हम यहाँ पे लिंक करने वाले हैं। तो मैं यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर डाल देता हूँ। इसके बाद दोस्तों आपको नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही दोस्तों आप नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो दोस्तों आपका जो भी नाम होगा आपका नाम यहाँ पे दिखाई देगा और दोस्तों जो भी आज की तारीख है वो आपको तारीख यहाँ पे दिखाई देगी। इसके बाद दोस्तों आपको नीचे दिखाई दे रहा है प्लेस। दोस्तों प्लेस में आप अपने गांव का नाम डाल सकते हैं, अपने ज़िले का भी नाम डाल सकते हैं। तो दोस्तों मैं यहाँ पर अपने गांव का नाम डाल देता हूँ। दोस्तों मैंने यहाँ से अपने गांव का नाम डाल दिया। इसके बाद दोस्तों हमें यहाँ से डन वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों हम डन वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हैं दोस्तों हमारी जो भी डिटेल है हमारे voter card की वो सारी की सारी डिटेल यहाँ पे शो हो गई है। जो भी दोस्तों हमने करेक्शन किया है आपको यहाँ पे जैसे मेरा मोबाइल नंबर दिखाई दे रहा है और जो जो मैंने यहाँ पे करेक्शन किया जैसे डेट ऑफ बर्थ तो आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है। आपको यहाँ पे और एक बार चेक कर लेना है, क्या पता कि हमसे जल्दबाजी में कोई गलती हो गई हो तो आप यहाँ से एक बार अच्छे से देख लेंगे। इसके बाद दोस्तों आपको नीचे दिखाई दे रहा है कन्फर्म। दोस्तों आपको इस कन्फर्म वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप यहाँ से कन्फर्म करेंगे तो आपके सामने यहाँ पे दिखाई दे रहा है thank you. और दोस्तों हमें यहाँ पे एक रेफरेंस आईडी नंबर भी मिल गया है। आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है your reference ID. दोस्तों आपको इस रेफरेंस आईडी को या तो कॉपी पे कहीं लिख के रख लेना है या दोस्तों आपको इसका स्क्रीनशॉट ले लेना है, क्योंकि दोस्तों इस रेफरेंस आईडी से ही हम अपने एप्लीकेशन को यहाँ पे ट्रैक कर सकते हैं कि हमारा voter card बना है या नहीं बना है, या हमारा मोबाइल नंबर लिंक हुआ है या नहीं हुआ है, स्टेटस को चेक कर लेंगे। तो मैं आपको बता देता हूँ कि आप किस तरीके से चेक करेंगे। तो आपको यहाँ से ओके करना है। दोस्तों आप बिल्कुल होम पेज पर आ जाएंगे, जिसमें दोस्तों आप नीचे देखेंगे तो आपको यहाँ पर तीन लाइन दिखाई दे रहे होंगे। यहाँ पर लिखा हुआ है एक्सप्लोर। दोस्तों आपको इसी पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा स्टेटस ऑफ एप्लीकेशन। दोस्तों आपको इसी पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे दोस्तों, जो आपको वहाँ पे रेफरेंस आईडी दी थी वही रेफरेंस आईडी दोस्तों आपको यहाँ पे डाल दी है। तो मैंने यहाँ पे अपनी रेफरेंस आईडी को डाल दिया है। इसके बाद दोस्तों हमें यहाँ से ट्रैक स्टेटस पे क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों मैंने यहाँ से ट्रैक स्टेटस पे क्लिक किया है तो आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है कि अभी मेरा यहाँ पे सबमिट ही हुआ है। अगर मैं एक दो दिन बाद देखूंगा तो मेरा यहाँ पे और यहाँ पे बिल्कुल एक्सेप्ट या रिजेक्ट होगा, जो आपको यहाँ पे पता चल जाएगा। और दोस्तों आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है मेरा सबमिट हुआ है बाईस आठ दो हज़ार बाईस को दो बज के उनतालीस मिनट सोलह सेकंड। दोस्तों अभी मैं रात में इस वीडियो को शूट कर रहा हूँ, यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है ए एम, यानी दोस्तों मैं ढाई बजे करीब इस वीडियो को रात में शूट कर रहा हूँ आपके लिए। तो दोस्तों आशा करता हूँ ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो दोस्तों वीडियो को लाइक ज़रूर करना, और दोस्तों इस वीडियो से रिलेटेड आपके मन में कोई सवाल या मेरे लिए कोई सुझाव हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखना। चलो तो चलते हैं, फिर मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।